चिंटू और मीना दो भाई बहन थे। एक साल पहले उनके माता पिता की कोरोना महामारी की वजह से मृत्यु हो गई थी। अब वो दोनों अपने चाचा सोहन और चाची कामिनी के साथ रहते थे। सोहन और कामिनी का भी आठ साल का एक बेटा था। वो बहुत ज़्यादा शरारती था। कामिनी चिंटू और मीना से घर का सारा काम करवाया करती थी और कोई गलती हो जाने पर उनकी बहुत पिटाई किया करती थी। सोहन शहर में नौकरी करता था, इसलिए उसे बच्चों के ऊपर हो रहे अत्याचारों के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं था।
अच्छा कामनी, मैं शहर के लिए निकल रहा हूँ, तुम बच्चों का अच्छे से ख्याल रखना।
अरे आपको बच्चों की देखभाल में कोई कमी लग रही है क्या? तुम तो चले जाते हो शहर काम करने, मुझे अकेली को इन तीनों बच्चों की देखभाल करनी पड़ती है।
अरे मैं तो बस वैसे ही बोल रहा था। ठीक है, अब मैं निकलता हूँ, इस बार दो तीन महीने के बाद ही वापस आऊँगा।
ऐसा बोलकर सोहन वहाँ से चला जाता है। सोहन के जाते ही कामिनी मीना और चिंटू को काम पर लगा देती है और खुद आराम से घर में बैठकर टीवी देखती रहती है। एक दिन मीना बर्तन धो रही थी, तभी उसके पास उसकी चाची कामिनी आती है। अरे ओ महारानी, इतने आराम से बर्तन धोएगी तो घर की सफ़ाई कौन करेगा? चल जल्दी जल्दी हाथ चला और ध्यान रहे कोई भी बर्तन गंदा नहीं रहना चाहिए। जी चाची जी, मैं जल्दी से कर लेती हूँ। और वो तेरा भाई चिंटू का है? कितनी देर पहले उसे बाज़ार से सामान लाने भेजा था, अभी तक वापस नहीं आया। चाची जी, बाज़ार में बहुत भीड़ होती है, इसलिए सामान मिलने में थोड़ा समय लग जाता है। तू मुझे मत समझा, समझी ना? नहीं तो तेरी टांगे तोड़ दूँगी। चल जल्दी अपना काम कर। जी चाची जी। तभी वहाँ चिंटू भी सामान लेकर आ जाता है। कहाँ मर गया था रे तू? इतनी देर लगती है सामान लाने में। लगता है कल की मार का तेरे पर असर खत्म हो गया है। चाची जी, बाज़ार में बहुत भीड़ थी, इसलिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लग गया। अच्छा चल अंदर जाकर ये सामान रख दे और अंदर जाकर झाड़ू लगा। मीना और चिंटू गाँव के सरकारी स्कूल में पढ़ा करते थे। वो दोनों पढ़ने में बहुत होशियार थे और कामिनी का बेटा एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ता था, लेकिन उसका पढ़ने लिखने में बिल्कुल भी मन नहीं लगता था। वो अपने स्कूल का सारा काम मीना और चिंटू से ही करवाया करता था। मीना और चिंटू जब स्कूल से आते, कामिनी तभी उन्हें घर के कामों में लगा दिया करती थी। कामिनी पूरा दिन उन दोनों से घर का कुछ न कुछ काम करवाती ही रहती थी और खाने के लिए बचा कुचा खाना ही देती थी। दूसरी तरफ़ कामिनी का बेटा राहुल बहुत जिद्दी और बिगड़ैल था। कामिनी उसकी हर फरमाइश को पूरा किया करती थी। मीना दीदी, चाची हमें इतना क्यों मारती है? और राहुल जो भी माँगता है उसे लेकर देती है, लेकिन हमें तो अच्छे से खाना भी नहीं देती। कोई बात नहीं चिंटू, एक ना एक दिन वो हमें भी अपने बेटे के जैसे ही प्यार करेंगी।
रात हो जाती है और वो सब सो जाते हैं। अगले दिन एक इंश्योरेंस एजेंट उनके घर आता है।
नमस्ते कामिनी जी, मीना और चिंटू कैसे हैं?
नमस्ते जी, वो दोनों तो बिल्कुल ठीक है। आखिर मेरे होते हुए उन्हें किसी चीज की कमी हो सकती है क्या?
<laughs> ये तो अच्छी बात है, आप उन दोनों को बुला दीजिए।
लगता है दोनों बच्चे बाहर खेल रहे होंगे। आप ये पॉलिसी के पैसे मुझे दे दीजिए, मैं खुद ही उनको दे दूंगी।
देखिए कामिनी जी, ये पैसे तो हमें बच्चों को ही देने होते हैं, आप कृपया करके उन्हें बुला दीजिए।
ठीक है, मैं अभी उनको बुला देती हूँ। कामिनी उन दोनों बच्चों को बुलाती है।
हेलो बच्चों, कैसे हो तुम? तुम्हें किसी चीज की कमी तो नहीं है ना?
अरे मैंने कहा ना आपको, बच्चे हमारे साथ बहुत खुश हैं। आपको क्या लगता है कि मैं इनसे घर का काम करवाती हूँ या इनको मारती पीटती हूँ?
अरे नहीं कामिनी जी, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो बस बच्चों से ऐसे ही पूछ रहा था।
और वो एजेंट बच्चों को पॉलिसी के पैसे देकर चला जाता है। उसके जाते ही कामिनी बच्चों से वो सारे पैसे छीन लेती है। चलो अब अपना काम करो। और वो बच्चे वहां से चले जाते हैं। अरे वाह, मेरी शॉपिंग के पैसे आ गए। अब मैं अपने और राहुल के लिए अच्छे से नए कपड़े लेकर आऊंगी। मीना दीदी, आप अंकल को क्यों नहीं बताती कि चाची हमसे बहुत काम करवाती है और हमारे पैसे भी छीन लेती है? नहीं चिंटू, अगर हम ऐसा करेंगे तो चाची हमें घर से निकाल देगी और हम स्कूल भी नहीं जा पाएंगे। इसी तरह वो दोनों बच्चे अपनी चाची का जुल्म सहते हुए घर का सारा काम करते थे। एक दिन मीना और चिंटू बाजार से सामान ला रहे थे, तभी गांव की दो औरतें आपस में बातें कर रही थी। अरे देखो तो, इस कामिनी ने इन फूल जैसे बच्चों की क्या हालत कर दी है। अरे मैंने तो सुना है वो घर का सारा काम इन दोनों से ही करवाती है और जो पैसे बैंक से आते हैं वो भी रख लेती है। वो तो इन दोनों से इसकी जायदाद हड़पना चाहती है। उन दोनों औरतों की बातें सुनते हुए मीना और चिंटू चलते जा रहे थे, क्योंकि उनके पास और कोई सहारा नहीं था। दूसरी तरफ कामिनी सोच रही थी, अगर मैं इन दोनों बच्चों को यहाँ से भगा दूं तो सारी प्रॉपर्टी की मालकिन तो मैं बन जाऊंगी, लेकिन इन्हें यहाँ से भगाऊं कैसे? या फिर इन दोनों को हमेशा के लिए इस दुनिया से ही विदा कर दूं? <laughs> अगले दिन कामिनी चिंटू और मीना को अपने साथ एक नदी के पास ले जाती है। ये बढ़िया जगह है इन दोनों से छुटकारा पाने के लिए। अब इन दोनों को नदी में धक्का दे देती हूँ। चाची जी, आप हमें यहाँ पर क्यों लेकर आई हो? अरे मैंने सुना है कि इस नदी में बहुत सुंदर मछलियाँ रहती हैं, बस तो मैं वही दिखाने लाई हूँ। अरे वाह, मुझे भी मछली देखनी है।
तो चलो, हमें नदी के थोड़ा अंदर जाना पड़ेगा मछली देखने के लिए। चलो चलो, मेरा हाथ पकड़ लो। दोनों बच्चे कामिनी के साथ नदी में जाने लगते हैं कि तभी अचानक कामिनी का पैर फिसल जाता है और वो नदी में गिर जाती है। नदी बहुत गहरी होने के कारण कामिनी पानी में डूबने लगती है। बचाओ बचाओ, मैं डूब रही हूँ। तभी मीना को पास में एक रस्सी पड़ी दिखती है और वो उसे कामिनी के पास फेंकती है। चाची जी, आप इस रस्सी को पकड़ लो। कामिनी रस्सी को पकड़ लेती है और मीना और चिंटू दोनों मिलकर उसको नदी से बाहर निकाल लेते हैं। मुझे माफ़ कर दो बच्चों, तुमने आज मेरी जान बचाई और मैं यहाँ तुम लोगों को डुबाने आई थी। आज मुझे महसूस हो रहा है कि मैं कितनी लालची और बुरी हूँ। लेकिन चाची, हमने तो हमेशा ही आपकी बात मानी है, फिर भी आप हमें मारना चाहती हो। लालच के नशे में मैं अंधी हो गई थी बच्चों। मैं तुम्हारी सारी ज़मीन जायदाद हड़पना चाहती थी, लेकिन आज मुझे एहसास हो गया है कि मैं कितनी गलत थी। मुझे माफ़ कर दो बच्चों। इस हादसे की वजह से कामिनी बिल्कुल सुधर जाती है और वो मीना और चिंटू का अपने बेटे के जैसे ही ख्याल रखने लगती है। हर रोज की तरह आज फिर चीकू और मुन्निया बाज़ार में कचरा चुनने गए थे, लेकिन आज बाज़ार कुछ अलग दिख रहा था। लगता है होली आने वाली है, इसलिए आज बाज़ार सजा हुआ है। मैं तो होली का त्योहार भी भूल गया था। तभी मुनिया अपने भाई से बोलती है,
भैया देखो ना, बाज़ार में कितनी सुंदर पिचकारियाँ आई हुई है। मन तो कर रहा है एक बड़ी सी पिचकारी चुरा कर भाग जाऊँ और फिर अपने दोस्तों के साथ उस पिचकारी से खेलूं।
नहीं मुनिया, ऐसी चोरी करना पाप होता है। माँ और बाबा कहते थे हमें कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए।
भैया, चोरी करना पाप है, लेकिन हमारे पास तो इतने पैसे ही नहीं है, तो फिर हम कैसे ले सकते हैं ये पिचकारी?
मेहनत से, मेहनत करके हम कुछ भी ले सकते हैं। ऐसा कहकर वो लोग वहाँ से गुजर रहे थे, लेकिन मुनिया पीछे मुड़ मुड़ कर दुकान में लगी पिचकारियों को ही देखे जा रही थी। चीकू और मुनिया दोनों भाई बहन थे और दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। चीकू और मुनिया के माता पिता इस दुनिया में नहीं थे। कुछ साल पहले गाँव में बाढ़ आई थी, जिसमें उनके माता पिता पानी में बह गए। किसी तरह ये दोनों भाई बहन तो बच गए और तभी से ये दोनों भाई बहन अनाथ हो गए और किसी जानने वालों ने भी इन बच्चों को अपने साथ नहीं रखा। चीकू नौ दस साल का था और मुनिया अभी पाँच साल की थी।
चीकू पास ही के रेलवे स्टेशन से कूड़ा चुनता था और उनमें से बोतलें और कचरा उठाकर बेचता था, जिसके बदले उसे बेचकर कुछ पैसे मिलते थे और उन्हीं पैसों से वो खुद और अपनी बहन मुनिया को खाना खिलाता था। मुनिया, इस होली पर मैं तुम्हारे लिए एक बड़ी सी पिचकारी लाऊँगा।
सच में भैया, फिर तो बहुत मज़ा आएगा होली खेलने में।
आज मैं किसी दुकान पर काम ढूँढने जा रहा हूँ और आते समय मैं तेरे लिए पिचकारी भी ले आऊँगा, तू यहीं रहना। ऐसा कहकर चीकू बाज़ार चला जाता है। मुनिया को होली खेलना बहुत पसंद था, लेकिन पैसे न होने के कारण हर बार उसे पिचकारी नहीं दिला पाता था, जिससे वो हर बार होली नहीं खेल पाती थी। बस दूसरे बच्चों को होली खेलते देखा करती थी। चीकू बाज़ार जाकर रंग और पिचकारी की दुकान पर जाता है और दुकानदार से बोलता है, अंकल जी, आप मुझे काम पर रख लीजिए।
काम पर रख लूँ? ऐसे कैसे रख लूँ? शक्ल से तो पूरा चोर लग रहा है। चल भाग यहाँ से।
अंकल जी, मैं चोर नहीं हूँ, बस गरीब हूँ और काम करना चाहता हूँ। मेहनत की कमाई से अपनी छोटी बहन के लिए होली पर पिचकारी लेनी है। आप मुझे काम पर रख लेंगे तो उन पैसों से पिचकारी ले आऊँगा।
देख लड़के, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है और ना ही मुझे तुम पर भरोसा है। ना जाने कब मौका देखकर सामान चुरा ले जाओ। चलो भागो यहाँ से, नहीं तो एक लगाऊँगा कान पर।
चीकू बहुत सी दुकानों पर जाता है और काम माँगता है, लेकिन उसे कोई काम नहीं देता। चीकू थक हार के एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है और रोने लगता है। हे भगवान, हम गरीब हैं तो इसमें हमारी क्या गलती है? काम मांगने जाता हूँ तो लोग चोर समझ के भगा देते हैं और कोई काम नहीं देगा तो मेहनत कहाँ से करूँगा, कैसे कमाऊँगा? आज माँ बाबा होते तो सब अच्छा होता। घर पर मुनिया मेरा इंतज़ार कर रही होगी कि उसका भाई पिचकारी लाएगा, लेकिन घर जाकर उसे क्या कहूँगा? तेरे भाई को किसी ने काम तक नहीं दिया, क्योंकि उन लोगों को मैं चोर लगता हूँ। <laughs> तभी चीकू के सामने एक परी आती है और चीकू से बोलती है, रोना बंद करो, तुम्हें अपनी बहन के लिए पिचकारी चाहिए ना? चीकू सामने देखता है तो एक बहुत सुंदर परी उसके सामने खड़ी थी। आप तो बिल्कुल परी जैसी लग रही हो, आप कौन हो? क्या तुमने पहले कभी परी देखी है? नहीं, लेकिन मेरी माँ परियों की कहानी सुनाया करती थी और जैसे माँ बोलती थी कि परियाँ ऐसी होती है, आप बिल्कुल वैसी ही हो जैसे मैंने माँ से सुना था।
ये लो, ये पिचकारी। ये कोई साधारण पिचकारी नहीं है, ये एक जादुई पिचकारी है। इसको चलाने के लिए तुम्हें रंग की भी कोई जरूरत नहीं। इसको हमेशा संभाल के रखना, ये तुम्हारी और तुम्हारी बहन की हमेशा मदद करेगी। और फिर वो परी वहां से गायब हो जाती है। चीकू पिचकारी लेकर अपनी झोपड़ी में जाता है और मुनिया चीकू के हाथ में पिचकारी देखकर बहुत खुश होती है और भागकर चीकू के पास जाती है।
मेरी पिचकारी आ गई, मेरी पिचकारी आ गई, अब मैं होली खेलूंगी।
लो तुम्हारी पिचकारी, इसे चलाकर देखो।
भैया इसे चलाऊं कैसे? आप तो रंग लाए ही नहीं।
चीकू मुनिया को बताता है कि इसे बिना रंग के भी तुम चला सकती हो। ये कोई मामूली पिचकारी नहीं, बल्कि एक जादुई पिचकारी है और ये पिचकारी उसे एक परी ने दी है। तुम्हें बस इसे चलाते समय रंग का नाम लेना है और इसमें से वो रंग निकलने लगेगा। मुनिया वो पिचकारी चलाती है
लाल रंग निकल जाओ
और उस पिचकारी में से लाल रंग का पानी निकलता है
हरे रंग निकल जाओ
और उसमें से हरे रंग का रंग निकलता है। ऐसे मुनिया उस पिचकारी से बहुत रंग बिरंगे रंग मांगती है। मुनिया और चीकू ये देखकर बहुत खुश होते हैं।
भैया भैया ये तो सच में जादुई पिचकारी है। भैया कितना अच्छा होता अगर इस पिचकारी से हम खाना भी निकाल पाते तो।
जैसे ही मुनिया ये बात बोलती है तो उस पिचकारी में से बड़ा सा थाल खाने का निकलता है और ये देखकर चीकू और मुनिया हैरान हो जाते हैं। इसका मतलब हमें जो भी चाहिए हम इस पिचकारी से मांग सकते हैं। ये कोई साधारण पिचकारी नहीं है।
भैया वो परी कहाँ से आई होगी?
वो परी आसमान से आई थी हमारी मदद करने। ये होली चीकू और मुनिया की सबसे अच्छी होली थी, जो उनके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आई थी। उसके बाद चीकू और मुनिया उस पिचकारी की मदद से अपने लिए घर बनवा देते हैं और दोनों अच्छे स्कूल में पढ़ने लगते हैं और दोनों अपने दोस्तों की भी मदद करते हैं। मुनिया और चीकू अब उस पिचकारी को संभाल के रख लेते हैं और उससे जरूरतमंद लोगों की मदद किया करते थे।